दोस्तों हैरानी की बात नहीं कि सिंबा ने विकेंड पर 100 करोड कमाए बलातकार की प्रतिशोद कताओं को दर्शक पसंद ही करते हैं सिंबा में नायक औरत की इज़त के लिए कानून हाथ में लेता है हम खलनायक की पिटाई पर तालिया बजाते हैं सिम्मा भी इसी फार्मूले पर हिट कहलाई गई है हीरो पुलिस वाला पहले करप्ठ है फिर बहन के बलातकार के बाद इमानदार बन जाता है पिडित को न्याय देने के लिए अपराधी को सजा देता है और फिल्म हिट हो जाती है जब हम मनमाने धंग से हिरासत में लेने हिंसा और यातना देने साथ ही न्याय प्रणाली के बाहर हत्या को वैद करार देते हैं तो अक्सर इसका शिकार वह तबका हो जाता है जिसके पास न्याय ववस्था तक पहुँचने के साधन नहीं होते हैं ये कौन है दलित आदिवासी मुसल्मान और कमजोर तबके हाल ही में उत्तर प्रदेश में हुई घड़नाओ के बाद सिटिजन्स अगेंस हेट नमक गुरुफ ने एक शोध किया और यही पाया कि एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स और एंकाउंटर के अधिकतर शिकार दलित और मुसल्मान ही हुए हैं। पुलिसिया यातना परदेश में कोई ठोस कानून नहीं है। पिछले साल विधी आयोग ने विधी और नियाय मंत्रालय को एक रिपोर्ट सोंपी थी। इस रिपोर्ट में कानून के जरिये यातना और अन्या क्रूर अमानुए और अपमान जनक व्यावार या सजा देने की परताल की गई थी। आयोग ने गोर किया था कि मौजूदा भारत्य कानूनों में यातना की कोई परिभाशा नहीं दी गई है। एक यातना रोक्थाम विधेक और मसोदा तयार किया गया है जिसके दाइरे में पबलिक सर्वेंट या उसकी तरफ से यातना देने वाले मंगते हुए उसे दर्सक फ्री हैंड देते हैं कि चलो भाईया हमारी तरफ से आप उठकर खड़े हो जाओ। कभी कभी दर्सक खुद ही इंसाफ करने पर उतारू हो जाता है तब हिंसक भीड ही तया कर लेती है कि कौन अपरादी है और किसे कितनी सजा दी जानी चाहिए। दर्जन भर से ज्यादा लोग माब लिंचिंग के शिकार हो चुके हैं यही भीड दर्सकों में बदलती है और सिंबा को हिट और ब्लाक बास्टर बना देती है इसमें हैरानी की कोई बात नहीं है।